जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel big जोश में। साथियों, उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो साथियों, आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं पॉलिटी के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक प्रमुख संविधान संशोधन के बारे में। तो साथियों, इस वीडियो में हम फुल डिटेल में समझेंगे कि कौन सा संविधान संशोधन किस वर्ष हुआ था और कौन सा संविधान संशोधन कहलाता है। तो वीडियो को इन तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दिए गए सभी क्वेश्चंस एग्जाम ओरिएंटेड और सेलेक्टिव हैं। तो आइए देखते हैं। जैसे पहला प्रश्न है, भारत के संविधान में पहली बार किस वर्ष संशोधन किया गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डबल स्टार मार्क कर लीजिएगा कि भारत के संविधान में पहली बार किस वर्ष जो है कि संशोधन किया गया था। तो याद रखिएगा उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में भारत के संविधान में पहली बार संशोधन किया गया था। आइए इसके बारे में थोड़ा डिटेल में समझते हैं। बात करें इस संशोधन अधिनियम द्वारा अनुच्छेद पंद्रह, उन्नीस, पचासी, सतासी, एक सौ चौहत्तर, एक सौ छिहत्तर, तीन सौ चौदह, तीन सौ बयालीस, तीन सौ चौहत्तर और तीन सौ छिहत्तर में संशोधन किया गया और दो नए अनुच्छेद इकतीस ए और इकतीस बी और नौवीं अनुसूची को संविधान में शामिल किया गया। तो देखिए, ये पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाती है इस क्वेश्चन के साथ। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा सकता है कि किस संविधान संशोधन में या फिर किस वर्ष जो है कि नौवीं अनुसूची को संविधान में शामिल किया गया था। तो याद रखिएगा वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में नौवीं अनुसूची को संविधान में शामिल किया गया था। तो इन सभी पॉइंट्स को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा के कार्यकाल को छः वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दिया गया? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है कि किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा के कार्यकाल को छः वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दिया गया। तो कौन सा संविधान संशोधन था? चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर। तो देखिए, वर्ष भी याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में वर्ष भी पूछा जाता है कि चौवालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था, तो वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में, याद रखिएगा। ये चौवालीसवें संविधान संशोधन के बारे में थोड़ा डिटेल में समझते हैं। बात करें, यह अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर में मोरारजी देसाई सरकार द्वारा पारित किया गया था। तो सरकार कौन सी थी? मोरारजी देसाई जी की। संपत्ति का अधिकार जो चौवालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया, यह अनुच्छेद तीन सौ ए के तहत एक सरल कानूनी अधिकार बन गया। तो जो भी आपका संपत्ति का अधिकार था उसे चौवालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया और अनुच्छेद तीन सौ ए के तहत जो कि एक सरल कानूनी अधिकार बन गया। तो याद रखिएगा, सभी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा संशोधन अधिनियम मिनी संविधान माना जाता है? मोस्ट एग्जाम रिपीटेड क्वेश्चन है कि कौन सा संशोधन अधिनियम मिनी संविधान माना जाता है। तो कौन सा हो जाता है? बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ को मिनी संविधान के नाम से भी जाना जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आइए इसके बारे में डिटेल समझते हैं कि क्यों इसे मिनी संविधान के नाम से जाना जाता है। इस संशोधन ने प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द जोड़े। इसके अलावा इस संशोधन ने संविधान की सातवीं अनुसूची में बदलाव किया और संविधान में तिरपन अनुच्छेदों को परिवर्तित किया। इसलिए जो कि इसे मिनी संविधान के नाम से जाना जाता है, जिसमें ये मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द जोड़े गए। तो याद रखिएगा, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा भारत की संविधान प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द जोड़े गए। नेक्स्ट पॉइंट को देखिएगा, यह संशोधन इंदिरा गांधी की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस सरकार द्वारा आपातकाल 25 जून 1975 से 21 मार्च 1977 के दौरान अधिनियमित किया गया था। तो ये सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस संशोधन के अंतर्गत अन्य पिछड़ा वर्ग को शिक्षण संस्थाओं में प्रवेश हेतु 27% का आरक्षण दिया गया? तो कौन सा संविधान संशोधन था? तिरानवा संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2005। तिरानवा संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2005 के द्वारा जो है कि अन्य पिछड़ा वर्ग को शिक्षण संस्थाओं में प्रवेश हेतु 27% का आरक्षण दिया गया था, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन द्वारा राज्यों का चार वर्गों में विभाजन समाप्त कर उन्हें चौदह राज्यों और छह केंद्र शासित क्षेत्रों में विभक्त किया गया था? मोस्ट एग्जाम रिपीटेड क्वेश्चन है कि किस संविधान संशोधन द्वारा राज्यों का चार वर्गों में विभाजन समाप्त कर उन्हें चौदह राज्यों और छह केंद्र शासित प्रदेशों में विभक्त किया गया था? तो याद रखिएगा, सातवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन। कौन सा संशोधन था? सातवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के द्वारा। आइए इसके बारे में थोड़ा डिटेल में समझते हैं। सातवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ छप्पन के सातवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने दो या अधिक राज्यों के लिए एक ही व्यक्ति की राज्यपाल के रूप में नियुक्ति को बढ़ावा दिया। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी हो जाता है कि किस संविधान संशोधन अधिनियम ने एक व्यक्ति की राज्यपाल के रूप में नियुक्ति को एक से अधिक राज्यों के लिए बढ़ा दिया। तो याद रखिएगा, सातवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन के द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाया गया? मोस्ट एग्जाम रिपीटेड क्वेश्चन है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बना दिया गया। तो याद रखिएगा, उनहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे के द्वारा जो कि दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बना दिया गया। इसके साथ ही याद रखिएगा, इस अधिनियम के तहत आदित्यनाथ झा दिल्ली के पहले उपराज्यपाल बने। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी होता है कि दिल्ली के पहले उपराज्यपाल कौन बने थे, तो याद रखिएगा आदित्यनाथ झा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान संशोधन द्वारा भारत एवं बांग्लादेश के मध्य हुए चार साल पुराने भूमि सीमा समझौता को लागू किया गया। तो किस संविधान संशोधन के द्वारा? सौवां संविधान सौवां संशोधन अधिनियम 2015 के द्वारा जो है कि भारत एवं बांग्लादेश के मध्य हुए चार साल पुराने भूमि सीमा समझौता को लागू किया गया। आइए इसके बारे में थोड़ा डिटेल में समझते हैं। सौवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2015 भारत और बांग्लादेश के बीच भूमि सीमा समझौते 1974 की पुष्टि करता है। समझौता के अनुसार बांग्लादेश ने भारत के कब्जे से 111 एकनलेव पर कब्जा कर लिया और भारत को बांग्लादेश से इक्यावन एनक्लेव प्राप्त हुए। तो ये सभी पॉइंट्स को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान संशोधन द्वारा बोडो, डोगरी, मैथिली तथा संथाली भाषाओं को संविधान की आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया। मोस्ट एग्जाम रिपीटेड क्वेश्चन है, डबल स्टार मार्क कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन कई बार की परीक्षाओं में पूछा जा चुका है कि किस संविधान संशोधन द्वारा बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली भाषाओं को संविधान की आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया। तो किस संविधान संशोधन के द्वारा? बानवां संवैधानिक संशोधन 2003 के द्वारा जो है कि बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली भाषाओं को संविधान की आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस संविधान संशोधन अधिनियम का संबंध जीएसटी से है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किस संविधान संशोधन अधिनियम का संबंध जीएसटी से है। तो याद रखिएगा एक सौ एकवां संविधान संशोधन अधिनियम 2016 का संबंध जीएसटी से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस संविधान संशोधन द्वारा लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या 520 निर्धारित की गई। तो याद रखिएगा सातवां संविधान संशोधन 1956 के द्वारा लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या 520 निर्धारित की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा के कार्यकाल को छः वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दिया। तो याद रखिएगा चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 के द्वारा जो कि लोकसभा के कार्यकाल को छः वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दिया गया। याद रखिएगा। आइए इसके बारे में थोड़ा डिटेल में समझते हैं। बात करें, यह अधिनियम 1978 में मोरारजी देसाई सरकार द्वारा पारित किया गया था, जिसमें संपत्ति का अधिकार जो चौवालीसवें संशोधन के माध्यम से मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया। यह अनुच्छेद 301 के तहत एक सरल कानूनी अधिकार बन गया। तो ये क्वेश्चन दो बार रिपीट हो गया है, लेकिन इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन में मताधिकार की न्यूनतम आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? तो याद रखिएगा इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के द्वारा मताधिकार की न्यूनतम आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा संवैधानिक संशोधन ईडब्ल्यूएस आरक्षण से संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सा संवैधानिक संशोधन ईडब्ल्यूएस आरक्षण से संबंधित है? तो याद रखिएगा एक सौ तीनवां संवैधानिक संशोधन 2019 जो है कि ईडब्ल्यूएस आरक्षण से संबंधित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन में दिल्ली तथा पांडिचेरी संघ राज्य क्षेत्र के विधानसभाओं के सदस्यों को राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल करने की व्यवस्था की गई? तो किस संविधान संशोधन में सत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा दिल्ली तथा पांडिचेरी संघ राज्य क्षेत्रों के विधानसभाओं के सदस्यों को राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल करने की व्यवस्था की गई है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधानसभा में किस दल के निर्वाचित सदस्य के दल बदल पर प्रतिबंध किस संविधान संशोधन द्वारा लगाया गया? तो देखिए ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट और एग्जाम रिपीटेड क्वेश्चन है कि दल बदल का कानून जो कि कब लाया गया, किस संविधान संशोधन के द्वारा? तो याद रखिएगा बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा उन्नीस सौ पचासी में विधानसभा के किसी भी दल के निर्वाचित सदस्यों के दल बदल पर प्रतिबंध का संशोधन लाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नागरिकों में मौलिक अधिकारों में संशोधन कौन कर सकता है? भारत के नागरिकों के मौलिक अधिकारों में संशोधन केवल संसद करता है। मोस्ट एग्जाम रिपीटेड क्वेश्चन है और ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन द्वारा अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक सौ दोवां संशोधन अधिनियम दो हज़ार अठारह के द्वारा अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा प्राप्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन में लोकसभा एवं विधानसभाओं की सीटों की संख्या में सन 2026 तक कोई परिवर्तन नहीं करने की व्यवस्था की गई है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किस संविधान संशोधन में लोकसभा एवं विधानसभाओं की सीटों की संख्या में सन 2026 तक कोई परिवर्तन नहीं करने की व्यवस्था की गई है? तो चौरासीवें संविधान संशोधन 2001 के द्वारा जो कि लोकसभा एवं विधानसभाओं की सीटों की संख्या में सन 2026 तक कोई भी परिवर्तन नहीं करने की व्यवस्था की गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन में पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? बात करें पंचायती राज व्यवस्था की, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट और एग्जाम रिपीटेड क्वेश्चन है, इससे तो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा ही पूछा जाता है। तो याद रखिएगा, तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन के तहत लोकसभा, राज्य विधानसभाओं और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की विधानसभाओं में कुल सीटों में एक तिहाई यानी कि तैंतीस परसेंट सीटें महिलाओं के लिए पंद्रह साल के लिए आरक्षित होंगी? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये करंट का है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो याद रखिएगा, एक सौ छवां संविधान संशोधन दो हज़ार तेईस के तहत लोकसभा, राज्य विधानसभाओं और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की विधानसभा में कुल सीटों में से एक तिहाई यानी कि तैंतीस परसेंट सीटें महिलाओं के लिए पंद्रह साल के लिए आरक्षित होंगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस संशोधन के अंतर्गत अन्य पिछड़ा वर्ग को शिक्षण संस्थाओं में प्रवेश हेतु सत्ताईस परसेंट का आरक्षण दिया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तिरानवे तिरानवे संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार पाँच के द्वारा जो है कि अन्य पिछड़ा वर्ग को शिक्षण संस्थाओं में प्रवेश हेतु सत्ताईस परसेंट का आरक्षण दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन द्वारा गोवा, दमन और दीव को भारतीय संघ में मिलाया गया था? तो याद रखिएगा, बारहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ के द्वारा जो है कि गोवा, दमन और दीव को भारतीय संघ में मिलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान संशोधन करने के विधेयक को वीटो करने की राष्ट्रपति की शक्ति सहमति देनी होगी शब्द से स्थानापन्न करके किस संशोधन द्वारा छीन ली गई? तो किसके द्वारा? चौबीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर के द्वारा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन में सिक्किम को बाईसवें राज्य के रूप में भारतीय संघ में जोड़ा गया था? तो याद रखिएगा, छत्तीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचहत्तर के द्वारा जो है कि सिक्किम को बाईसवें राज्य के रूप में भारत संघ में जोड़ा गया था। तो साथियों, ये रहे आपके पॉलिटी के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक प्रमुख संविधान संशोधन से संबंधित वे सभी संभावित प्रश्न जो कि आप सभी के आने वाली परीक्षाओं में पूछी जा सकती हैं। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके फीडबैक जरूर दीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।